Hey, hi everyone, this is your host and mentor Prem Pandey. Welcome back to another most browsed video for class 9, जिस वीडियो में हम बात करेंगे best reference books available in our market जो आपकी प्रिपरेशन को फर्श से अर्श तक ले जा सकती है। वैसे तो कई टॉप चैनल्स पर आपको रेफरेंस बुक की सजेशन मिल जाएगी, लेकिन आज के इस वीडियो में थोड़ा हट के बात करने वाले हैं। आज इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि क्या रियली रेफरेंस बुक लेना कंपलसरी है नाइन्थ के प्रिपरेशन के लिए, या बिना रेफरेंस बुक के भी काम चलाया जा सकता है। अगर आप रेफरेंस बुक लेते भी हो तो किस तरीके से उसका यूटिलाइजेशन किया जाए कि आप उस रेफरेंस बुक का फुल पैसा वसूल फायदा उठा सको और अपने क्लास नाइन्थ में अच्छे मार्क्स ला सको। आपको इस वीडियो के अलग-अलग टॉपिक्स अलग-अलग टाइम स्लॉट्स में मिल जाएंगे। आप इन टाइम स्लॉट्स में जाकर इन टॉपिक्स को देख सकते हो, जो आपको नहीं देखना उन्हें सिंपली स्किप कर सकते हो। So let's get started. मैं ये आसमान वाले चांद के बारे में बात कर कि अर्थ का एक्सिस कहां होता है, ऑर्बिटल प्लेन कहां होता है। चलो एक एक। So before starting the video, let me tell you कि क्लास नाइन्थ के सभी चार core subjects social studies, mathematics, science and English की रेगुलर वीडियोस आपको educational hix पर मिल जाती हैं। इसके अलावा आपको डेली लाइफ क्लासेस भी दी जा रही हैं। अभी मैथ्स एंड सोशल साइंस की मेंटी क्विजेस कंडक्ट करते हैं और बिल्कुल free of cost. Educational hikes पर 100% कंटेंट बिल्कुल फ्री है। और इसके बदले में हमें क्या चाहिए? आपका प्यार, चैनल को सब्सक्राइब करना और आधा अधूरा काम नहीं करना, घंटे को भी दबा देना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये समझ लो कि रेफरेंस बुक की जरूरत है क्यों हमें। क्लास एट्थ तक तो कोई नहीं कहता था कि रेफरेंस बुक ले लो। जैसे ही हम क्लास नाइन्थ में आए ना, लोग कहने लगे कि कौन सी रेफरेंस बुक ले रहे हो, क्या रेफरेंस बुक की सचमुच जरूरत है? हमारी इंटरनेट से भी तो काम हो सकता है ना। आजकल हम स्मार्ट हो गए, स्मार्टफोन्स है हमारे पास, लैपटॉप्स हैं, इंटरनेट है, तो क्या हम इंटरनेट का यूज नहीं कर सकते? रेफरेंस बुक लेना जरूरी है। लेट मी टेल यू कि जैसे ही मोबाइल का डेटा ऑन होता है ना, डिस्ट्रैक्शंस की एक नई दुनिया ओपन हो जाती है। आप इंटरनेट पर आते हो अपने डाउट सॉल्व करने के लिए, लेकिन स्लोली स्लोली कहीं और खो जाते हो। आप रिलेट कर पा रहे होगे इन चीजों को। मैं कुछ दिन पहले टीवीएफ का एक वेब सीरीज देख रहा था, एस्पायरेंट्स करके। उसमें संदीप भैया हैं एक, जो यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं। एक बच्चा उनसे पूछता है कि भैया आप मोबाइल में भी तो करंट अफेयर्स पढ़ सकते हो ना, तो आप रेडियो पर न्यूज क्यों सुनते हो? संदीप भैया क्या कहते हैं पता है? वो कहते हैं कि इंटरनेट पर पढ़ाई कम, डिस्ट्रैक्शंस ज्यादा है। यस रियली, और इस बात को मान लो, बुक्स को इंटरनेट कभी रिप्लेस नहीं कर सकती। Uh, वैसे रेफरेंस बुक में आपको बहुत सारी चीजें मिलती हैं, कई लोग आपको बताते भी होंगे कि एनसीईआरटी सॉल्यूशंस मिलते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलते हैं, आपको पूरा एलाबोरेटिव कॉन्सेप्ट मिलता है, ये सारी चीजें तो आपको कोई भी बता देगा। मैं जो फील करता हूं कि रेफरेंस बुक में क्या अलग है, क्या अलग है बताऊं? देखो, एनसीईआरटी को पढ़ते टाइम ना हमें क्यूरियोसिटी क्रिएट होती है। मैं एक एग्जांपल देकर समझाता हूं। जैसे हम the fundamental unit of life पढ़ रहे हैं, साइंस में हम बायोलॉजी का पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं। इस चैप्टर में एक टर्म यूज हुआ है क्लैमेडोमेनोस, पैरामीशियम, ये कुछ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं। हमने एनसीईआरटी में पढ़ लिया कि भाई यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स वो होते हैं जिनके पास एक सेल है, इनका एग्जाम्पल है क्लैमेडोमेनोस और पैरामीशियम। लेकिन एनसीईआरटी में हमें इनके पिक्चर्स नहीं है जिससे हम विजुअलाइज नहीं कर पाते हैं। वहीं पर दूसरी तरफ अगर हम लखमीर सिंह और मंजीत कौर के द्वारा लिखी गई एक बुक एस चंद की बात करें ना, एस चंद ने मुझे स्पॉन्सर नहीं किया है तो ये मत सोचना कि पैसे लेकर प्रमोट कर रहा हूं, ठीक है। एस चंद में क्या है ना कि पूरा एकदम डिस्क्रिप्टिव पिक्चर्स के साथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है। तो एनसीईआरटी में आपको जो क्यूरियोसिटी होती है ना, उस क्यूरियोसिटी को आप रेफरेंस बुक के द्वारा सॉल्व कर सकते हो। ये एक बड़ा रीजन है रेफरेंस बुक लेने का। रेफरेंस बुक आपको नंबर नहीं दिलाएगी, नंबर तो आपको एनसीईआरटी पढ़ के ही आएगी। आप क्लास नाइन्थ में अच्छे नंबर से पास हो सकते हो एनसीईआरटी से पढ़कर, लेकिन रेफरेंस बुक आपको पढ़ना इसलिए जरूरी है ताकि आपको ये ना लगे कि हमारी क्लास नाइन की जो प्रिपरेशन है ना वो बिल्कुल खोखली है। एक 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 एकदम ठोस प्रिपरेशन करनी है ना तो रेफरेंस बुक जरूर लो। इसके अलावा क्लास नाइन्थ एंड टेंथ में ना 80% क्वेश्चंस ही एनसीईआरटी से आते हैं, बाकी 20% के लिए आपको एक्स्ट्रा नॉलेज लेने की जरूरत है, आपको रेफरेंस बुक पढ़ने की जरूरत है। अब हम आगे बात करते हैं सब्जेक्ट वाइज रेफरेंस बुक की जो आप प्रेफर कर सकते हो। वैसे ये मेरे अकॉर्डिंग रेफरेंस बुक्स हैं, आप अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग और आपके पास जो बुक है आप उसे कंटिन्यू कर सकते हो, कोई जरूरत नहीं है चेंज करने की। काफी डिमांड आ रही थी कि भैया रेफरेंस बुक बताओ, रेफरेंस बुक बताओ, तो मैं बता रहा हूं कि मेरे अकॉर्डिंग कौन सा सबसे बेस्ट रेफरेंस बुक है जिससे हम अच्छे नंबर सिक्योर कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम मैथ्स सब्जेक्ट की। सीबीएसई स्कूलों में ना मैथ्स मेरी आत्मा तुझे बड़ा सताएगी नाम से बहुत फेमस है। सीबीएसई के बच्चों को मैथ्स में जितनी दिक्कत होती है ना उतनी और किसी सब्जेक्ट में नहीं होती। अब आप इसके फुल फॉर्म देखकर तो समझ ही गए होंगे कि math is not a normal subject. Students का गोल अलग अलग होता है मैथ्स को पढ़ने का। कुछ केवल मैथ्स नाइन्थ एंड टेंथ के लिए पढ़ते हैं कि किसी तरीके से नाइन्थ टेंथ अच्छे नंबर से पास हो जाए, बाद में तो वो बायोलॉजी, कॉमर्स और आर्ट्स ले लेंगे।
कुछ मैथ्स के साथ आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं, जिन्हें आगे चलकर आईआईटी फोड़ना है, जिन्हें बीएससी एमएससी करके मैथ्स को प्रोफेसर और लेक्चरर बनना है। लेकिन इन सब चीजों को करने के लिए हमारा अल्टीमेट गोल क्या होना चाहिए? नंबर लाना, नाइन्थ एंड टेंथ में अच्छे नंबर लाना, फंडामेंटल्स को क्लियर करना, बेसिक्स को क्लियर करना, क्योंकि बिना नाइन टेंथ के बेसिक्स को क्लियर किए इलेवन ट्वेल्थ में आप मैथ्स इमेजिन भी नहीं कर सकते हो। अब इसके लिए आपको तीन बुक्स बहुत हेल्प करेंगी, लिटरली जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को हेल्प करती हैं। आप किसी भी चैनल, किसी भी इंटरनेट वेबसाइट पर किसी भी आर्टिकल को पढ़ लेना, ये तीन बुक्स का जिक्र जरूर हुआ है और विथ अ रीजन है, इसके पीछे कारण भी है, मैं बताता हूं। सबसे पहले आपको एनसीईआरटी, एनसीईआरटी को निग्लेक्ट नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना है। एनसीईआरटी के डायरेक्ट क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आपके एनसीईआरटी में जो मिसलिनियस एक्सरसाइजेस होती है ना, आप प्रीवियस ईयर बोर्ड के क्वेश्चंस उठा के देख लेना, मिसलिनियर एक्सरसाइजेस से ही वो क्वेश्चंस होती हैं। मैथमेटिक्स एनसीईआरटी में जो थ्योरम्स दी गई हैं, जो रूल्स दिए गए हैं ना, वो पढ़ना आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब एक बार इन थ्योरम्स, इन रूल्स को आपने कैसे भी समझ लिया, चाहे आप एनसीईआरटी बुक से समझ लिए, चाहे आप किसी टीचर से समझ लिए, उसके बाद आपको क्वेश्चंस बहुत जरूरी है प्रैक्टिस करना। देखो मैथ को ना रटने की जरूरत नहीं है, थ्योरम रूल्स पढ़ना इनफ नहीं है, क्वेश्चंस करना बहुत जरूरी है। और इसके लिए आपको आरडी शर्मा हेल्प करेगी। आरडी शर्मा की एक मोटी सी बुक आती है, इस बुक में आपको नीचे लेवल से वन मार्कर क्वेश्चन से लेके फाइव मार्कर सभी क्वेश्चंस मिल जाएंगे और अलग-अलग वैरायटी के क्वेश्चंस मिलेंगे। जैसे चैप्टर नंबर वन क्लास नाइन का नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम का अगर आप एक्सरसाइज नंबर वन पॉइंट वन के पहले के जितने भी रूल्स हैं वो पढ़ोगे ना, आपको उन रूल्स के बेस पर कम से कम पचास से साठ क्वेश्चंस आरडी शर्मा में मिल जाएंगे। आपको सभी सेम टाइप क्वेश्चंस करने की जरूरत नहीं है, अलग-अलग वैरायटी के क्वेश्चंस करो, जिससे आपकी जो स्टडी है वो थोड़ी प्रोडक्टिव होगी। तो एनसीईआरटी, आरडी शर्मा, और अगर आप चाहो तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर भी ले सकते हो। एग्जाम्पलर एक ऐसी बुक होती है जिसमें MCQs, true false, one marker question और जितने भी थ्री मार्कर क्वेश्चन है, फाइव मार्कर क्वेश्चंस हैं, सभी मिल जाएंगे और एनसीईआरटी सॉल्यूशंस तो मिलेंगी ही मिलेंगी। तो ये तीन बुक एनसीईआरटी मैथमेटिक्स की, एग्जाम्पलर और आरडी शर्मा, ये तीन बुक मैथ में आपको बहुत हेल्प करेंगी और complete study class ninth and tenth की इन्हीं तीनों बुक से हो जाएंगी। Now let's move to science.
साइंस, बूम बूम विज्ञान, ये तो मेरा वाला सब्जेक्ट है। वैसे अब हम इसे साइंस नहीं कहेंगे, बड़े हो गए हैं, क्लास नाइन्थ में आ गए हैं, अब इसे हम फिजिक्स, बायोलॉजी और केमिस्ट्री कहेंगे और हमें इन तीन अलग-अलग सब्जेक्ट्स के रेफरेंस बुक लेने की जरूरत है। रेफरेंस बुक रियली लेना है साइंस में। वैसे तो एनसीईआरटी साइंस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। साइंस के चैप्टर के बीच में आपने देखा होगा मोर टू नो करके बॉक्सेस बने होते हैं। जैसे क्लास नाइन्थ की साइंस आप अगर उठा के देख लो एनसीईआरटी बुक ना, तो चैप्टर के बीच में एक्स्ट्रा नॉलेज दी गई है मोर टू नो करके। वो एक्स्ट्रा नॉलेज बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि वन मार्कर जो एमसीक्यूज बनते हैं ना, वो वहीं बॉक्सेस में से बनते हैं। इसके अलावा जो साइंस के इनटेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को फिनिश करने के बाद ही आपको किसी रेफरेंस बुक में जाना है। अगर एनसीईआरटी आप फिनिश नहीं कर पाते हो तो रेफरेंस बुक के लिए जाना नहीं है आपको। मुझे लगभग हजारों मेल मिले थे क्लास एट में, हमने NCERT science line by line पढ़े थे और बच्चों ने कम से कम हजारों बच्चों ने, गिना तो नहीं मैं, लेकिन फिर भी कम से कम हजारों बच्चों ने अपने रिजल्ट सेंड किए थे जिनके 95 प्लस मार्क्स थे।
Oh, wow.
यस, केवल एनसीईआरटी पढ़कर 95 प्लस मार्क्स। तो सबसे पहले आपको एनसीईआरटी कवर करना है और NCERT line by line, word by word cover करने के लिए educational Hix आपके लिए है। पूरे थ्रू आउट द सेशन हम एनसीईआरटी के चैप्टर्स को पढ़ेंगे और जितनी भी रेफरेंस बुक में नॉलेज दी जाती है वो आपको इन वीडियोस में, ये जो NCERT line by line videos होती हैं educational Hix की जो मैं लेकर आता हूं आपके लिए, उनमें मिल जाएंगी। अगर आपको इसके अलावा अपने नॉलेज को बूस्ट करना है, टेंथ के बाद वाला जो फंडामेंटल होता है उसको क्लियर करना है, तो रेफरेंस बुक तो लेनी पड़ेगी। कौन सी रेफरेंस बुक बहुत अच्छी है जो केवल नाइन्थ एंड टेंथ में ही नहीं बल्कि इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी हमारे साथ रहे, तो दिनेश पब्लिकेशन की सुपर सिंप्लीफाइड करके एक बुक आती है। मैं इस बुक को इसलिए सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि ये एस चंद और बाकी बुकों से थोड़ा अलग है। सुपर सिंप्लीफाइड सच में सुपर सिंप्लीफाइड है और बहुत ही इजी लैंग्वेज में कॉन्सेप्ट्स आपके लिए हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं साइंस के। तो आपने अगर एस चंद ले रखा है तो चेंज करने की जरूरत नहीं है, बट अगर नई बुक्स लेने की प्लान कर रहे हो तो you should go for super simplified. Dinesh की सुपर सिंप्लीफाइड फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों आती है। अगर आप चाहो तो बायोलॉजी के लिए आप एस चंद भी ले सकते हो। एस चंद बायोलॉजी का परफेक्ट है एक्चुअली, ठीक है। तो ये बात होगी हमारी साइंस की कि साइंस में हमें एनसीईआरटी प्लस दिनेश पब्लिकेशन की सुपर सिंप्लीफाइड साइंस के तीनों सब्जेक्ट्स के बुक्स हमें लेने हैं। इसके साथ अगर आप चाहो कि हमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं तो एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर भी ले सकते हो।
हर सब्जेक्ट के अलग-अलग एनसीईआरटी एग्जाम्पलर आते हैं। जैसे मैथ्स का भी मैंने बताया अभी एनसीईआरटी एग्जाम्पलर आता है, साइंस का भी एनसीईआरटी एग्जाम्पलर आता है। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में आपको एमसीक्यूज, ट्रू फॉल्स और भी, अ, जितने भी रीजन वाले क्वेश्चंस हैं, ये सभी क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। So this is all about science. वैसे मोस्ट प्रिफरेबली आप uh, जो वीडियोस होती हैं, जो लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन की वीडियोस होती हैं, एनसीईआरटी साइंस को लाइन बाय लाइन ही पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लाइन बाय लाइन की वीडियोस आती हैं हमारी educational hix पर, आप उन्हें जरूर देखें। This will really worth watching. तो ये तो बात हो गई साइंस की। अब आते हैं अपने नेक्स्ट थोड़े से टिपिकल और थोड़े से बहुत ही बड़े सिलेबस वाला सब्जेक्ट सोशल साइंस के। क्लास नाइन्थ में आपको सोशल साइंस के 22 चैप्टर्स पढ़ने हैं। वैसे 30% रिडक्शन के बाद ये कुछ कम हो गए हैं, हमें 17-18 चैप्टर ही पढ़ने हैं, लेकिन वो 17-18 चैप्टर भी बहुत हैं। एक चैप्टर सोशल साइंस का साइंस के 2 चैप्टर के बराबर है, इतना वास्ट सिलेबस है। अब सोशल साइंस की बुक हम क्या देख कर लें, क्या एनसीईआरटी रियली एनफ है? देखो मैं क्या फील करता हूं, बहुत फ्रैंकली बताता हूं ना कि सोशल साइंस एनसीईआरटी के लिए नॉलेजेबल तो है, अगर आप एनसीईआरटी पढ़ पाते हो तो सोशल साइंस के लिए रेफरेंस बुक लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन इतनी बोरिंग है सोशल साइंस एनसीईआरटी, इतने लंबे लंबे टेक्स्ट हैं और विदाउट पिक्चर्स कि आपको वो पढ़ने में मन नहीं लगेगा। तो भाई सोशल साइंस में वैसे इस साल से, पिछले साल से ही कुछ नए क्वेश्चंस भी सीबीएसई ने इंट्रोड्यूस किए हैं, जैसे पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, असर्शन एंड रीजन क्वेश्चंस हैं, मैप वर्क्स तो बहुत पहले से आ, आ, आ रही हैं सीबीएसई में। तो कौन सी ऐसी बुक लें जिसमें ये तीनों चीजें कवर हो जाएं? टुगेदर विथ, टुगेदर विथ की एक बुक आती है जिसमें आपको जितने भी लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चन सीबीएसई लेकर आ रही है वो सभी के बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिल जाएंगे। बट मेक श्योर कि आप लेटेस्ट एडिशन का ही लो, आप लेटेस्ट एडिशन का नहीं लोगे तो नए क्वेश्चंस उनमें इंक्लूड नहीं होंगे। मैप के लिए मैं एक सजेस्ट करूंगा कि आपको मैप के लिए किसी बुक को प्रेफर करने की जरूरत नहीं है। सोशल स्टडीज में जो मैप्स आते हैं उसको, इसके लिए आपको किसी बुक के लिए प्रेफर करने की जरूरत नहीं है। बस आपको पॉलिटिकल मैप लेना है, ज्योग्राफिकल मैप लेना है और खुद से जब कभी भी फ्री टाइम पाओ ना तो आप खुद से प्रैक्टिस करो और at the end of the year you will came to know कि हाँ यार सचमुच सब कुछ तैयार हो गया ये तो। तो सोशल साइंस सबसे पहले एनसीईआरटी, क्योंकि एनसीईआरटी से direct question ninth and tenth दोनों में आते हैं। इसके अलावा एनसीईआरटी सोशल साइंस के लिए करने का एक और फायदा है। आपको पता है कि सोशल साइंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, अब अगर आपने एनसीईआरटी सोशल साइंस में कुछ पढ़ा है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में वही क्वेश्चन आ गया, अगर आपने सही कर दिया और बाई चांस एग्जामिनर ने उसे गलत कर दिया, तो आप डायरेक्टली कोर्ट में क्लेम कर सकते हो और कोर्ट आपको वो पूरा नंबर देगी, क्योंकि एनसीईआरटी गवर्नमेंट बुक है, 10 से 12 प्रोफेसर्स गवर्नमेंट स्कूल के प्रोफेसर्स उसे मिलकर लिखते हैं। तो कोई एक राइटर से तो अच्छा है ना, 10-12 राइटर्स मिलकर लिखते हैं एनसीईआरटी को। तो सोशल साइंस के लिए तो एनसीईआरटी परफेक्ट है, बशर्ते हम उसे पढ़ पाते हैं या नहीं ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। अगर नहीं पढ़ पाते तो आप टुगेदर विथ की रेफरेंस बुक के साथ जा सकते हो। टुगेदर विथ में आपको माइंड मैपिंग भी दी गई है। चैप्टर के लास्ट में आपको पूरे उस चैप्टर का एक समरी, ब्रांचेस बनाकर ऐसे पूरी समरी दी गई है कि इस चैप्टर में हमने क्या-क्या पढ़ा, जो आपके लास्ट मिनट रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत काम देगी। ठीक है, इतना बड़ा सिलेबस है सोशल साइंस का कि अगर आप टॉपिक भी पढ़ना स्टार्ट करोगे ना लास्ट डे, तब भी खत्म नहीं कर पाओगे। ठीक है, so this is about science. आते हैं अपने लास्ट सब्जेक्ट इंग्लिश की तरफ। इंग्लिश, इंग्लिश रियली क्या इसके लिए भी रेफरेंस बुक लेनी पड़ेगी? देखो इंग्लिश के लिए तो वैसे लिटरेचर की दोनों बुक्स आती हैं। अब लिटरेचर तो आपको एनसीईआरटी की बुक से ही पढ़ना है, लेकिन उन लिटरेचर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके लिए आप ओसवाल की बुक प्रेफर करो। मैं नहीं कहूंगा कि आप कोई रेफरेंस बुक लो इंग्लिश के लिए, बट आपके एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से हो सके इसलिए ओसवाल पब्लिकेशन की बुक आती है। उसमें बहुत सारे सेट्स ऑफ क्वेश्चन पेपर होते हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं इंग्लिश में वो सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो आप ओसवाल पब्लिकेशन के साथ जा सकते हो इंग्लिश में। और इंग्लिश ग्रामर की बुक बहुत लोग पूछते हैं कि भैया क्लास नाइन्थ एंड टेंथ में कौन सी इंग्लिश ग्रामर की बुक ली जाए, तो मैं आपको बताऊं कि इंग्लिश ग्रामर के लिए भी एनसीईआरटी आती है। इंग्लिश ग्रामर एनसीईआरटी करके आती है जो नाइन, टेंथ, इलेवन तीनों के लिए एक बुक होती है। आप अगर एक बुक लेते हो वो आपके नाइन, टेंथ, इलेवन तीनों के लिए काम में आती है, और वो भी लेटेस्ट पैटर्न पर है, जो अभी इंग्लिश का पैटर्न चेंज हुआ है उस पर है। तो इंग्लिश के लिए आप जैसे नाइन्थ में हमारा मूवमेंट्स है और एक और मेन बुक है बिहाइव है, ठीक है। इसके अलावा आप एनसीईआरटी की इंग्लिश ग्रामर भी ले सकते हो और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए आप ओसवाल की बुक के साथ भी जा सकते हो। So this is all about the reference books of all the four core subjects, जो चार मेन सब्जेक्ट्स होते हैं हमारे।
Mathematics, science, social science, English, इन सभी सब्जेक्ट्स के रेफरेंस बुक आपको कौन से लेनी है और ये रेफरेंस बुक आपको किस तरीके से हेल्प करेगी, हमने इस वीडियो में कवर कर लिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें, अपना प्यार चैनल को सब्सक्राइब करके शो करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। लाइक से आपका कुछ नहीं जाएगा, हमें मोटिवेशन मिलेगी और ऐसे ही लगातार वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए सत श्री अकाल एंड जय हिंद।